दोस्तों क्या आप जानते कि अब आपकी फोस में या फिर आइफोस में FM रेडियो नहीं होगे या फिर आइफोस पर तो FM रेडियो होते भी नहीं है तो इसका क्या रीजन है पहले जब FM का इजाद हुआ या फिर उसका आप क्या सकते इन्वेंट हुआ तो एक बहुत जरूरी जरिया बनिया लोगों के लिए न्यूस पहुचाने के लिए गाने सुनने के लिए या फिर और भी अदर काम्स के लिए और काफी टाइम्स ते ये चलता भी आ रहा था यानि कि कुछ साल पहले तक एक FM रेडियो ही माध्यम था इंटेटेमेंट का न्यूस सुनने का क्रिकेट न्यूस सुनने का और आज भी ऐसे बहुत सारे लोग है इंडिया में जो FM रेडियो रेगुलर वेसिस पे सुनते है ठीक है तब ही तो FM रेडियो पे हम लोग अलग-अलग कंप्रिया अपने अच्छे पैसे बे करती है आड्स के लिए और भी कई चीजों के लिए तो आखिर क्यों ऐसा क्या रीजन था कंप्रियों क्यों स्मार्टफोन से उन्होंने FM रेडियो निकाल ही दिया बन तो बात छोड़ निकाल ही दिया ऐसा क्या रीजन आया क्या उनकी कोई चाल थी क्या मतलब उनको पैसा कमाना था किसी और जरी से इसलिए FM रेडियो निकाल या फिर वो अपनी manufacturing में कुछ जो है तकनीकिया कम करना चाहते थे या मेहनत कम इसलिए घटा दिया या क्या reason था इसकी पूरी कहानी और पूरी detail मैं वीडियो की शुरू से लेकर अंध तक जरूर देखेगा ताकि आपको पूरी information detail में मिले और iPhone ने तो बहुती बत्तर काम किया इस चीज में तो ज़्यादा रधियर करते हुए चलिए जानते हैं सबसे पहली बात दोस्तों जब यह फोन थे पहले यानि कि जब हम की पैड यूज करते थे या फिर नॉर्मल जो सेवी टच फोन साय थे इसमें बटन्स और वह यानि कुर्टी वाले फोन्स तो उसमें क्या होता था कि हमारे में FM रेडियो होते थे और आराम से हम एंटीना निकालते थे कई में तो एंटीना भी होते थे तो अब फेम एंटीना बीडियो को इंटीना बजने लगे थोड़ा और हम एवोल हुए तो उसमें क्या हुआ कि जब हम सिर्फ अपना हैंड फ्री लीड या फिर फोन लगाते थे तभी FM रेडियो काम करता था तभी हम करना बन कर दिया आप यह बात अगरी करो या नहीं लेकिन हमने खुदने इंजॉय करना बन कर दिया क्या है यूट्यूब्स गाना सावन इन्हीं सबसे काफी सैटिसफाइड हो गए थे तो हमने FM रेडियो ही सुनना बन कर दिया कंपनी ने यह चीज नोटेस करी तो कंपनी क्या चाल चली कि हम आपको बता भी नहीं सकते और क्या है पूरी चीज तो पूरी डेटेल में सुनिए यहां पर कुछ नए फोन जो अभी रिलीज हुए यानि कि जैसे LG का V40 हो गया आपका और साथी साथ हो गया आपका Samsung की M-series तो इनमें क्या FM रेडियो ही हटा दिया गय उसमें FM रेडियो को ही निकाल दिया गया है तो इसका कारण क्या है इसके दो कारण है सबसे पहले एक कारण को जानेंगे पहला कारण यह था कि जब फोन को मैनिफाक्टर किया जाता था तो हर एक अलग देश के हिसाब से वहाँ पे जो FM रेडियो का जो एक तरीकी से उनकी बढ़ जाती थी या फिर कह सकते कि जो मैनत होती है टेक्निकली वह काफी बढ़ जाती थी तो यहां पर कंपनी ने क्या किया जैसे कि Samsung, Google या और other companies हो गई उन्हों ने ये सोचा कि हम FM की डिवाइस को तो उसमें अंदर रहने देंगे यानि उनके जो प्रोसेसर उसमे अगर हम बात करें तो ये तो एक तरीके समझी जे एक घटिया सा रीजन था कंपनी ने जिसकी वज़े से FM रेडियो को बन किया गया वो ये था कि जो अलग पार्टीज आप्स है यानि कि गाना, सावन, जियो म्यूजिक अगर FM रेडियो होते थे तो कोई इनके इन भी अच्छी होगी भागी कंपनियों से प्रॉफिट भी ज्यादा मेलेगा कहीं नगा इनका पार्टनर्शिप भी होगा तो शायद इस वज़े से इन्होंने FM को भी निकाल दिया तो ये तो सबसे बेकार रीजन्स हो गए घटिया काम जो कंपनियों ने किया अगर लेकिन यहां पर आइफोन ने तो अपने प्रोसेसर में नहीं नहीं करने का तो शायद इस वज़े से उन्होंने शायद यह भी पक्काई है यार इन्होंने इसलिए भी FM का कुछ जरीया ही नहीं दिया कि आप FM इंजॉय करो तो क्या रहा है आपके इस बारे में मैंने दोनों रीजन बताया आपको पहला रीजन बेनिफाक्टरिंग में ज्यादा मेहनत न लगे पैसे न खर्चो और अलग अलग देश के इसाथ से ट्यू तो आपका क्या कहना है इस बारे में क्या आप खुश है इस फैसले से मुझे जरूर नीचे कॉमेंट्स में बताइएगा और अगर ये वीडियो ये टॉपिक और ये जानकारी पसंद आई हो न तो एक राट बटन होता है उसे सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बैल आइक करते रहते हैं तो जाहिए वद्दे मात्रब डोसा में इस शेटिफ टो वेक इडिये टेकी थांक यू